नमस्कार आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है वेरे यूट्यूब चैनल विश्णु पंडे व्लोग्स में तो आज हम आपको लेकर आए हैं एक नहीं जगा की सहर कराने और वो जगा है पुराने लखनव के हुसेनाबाद के पास बना हुआ एक प्यारा सा घाट जिसको बोलते हैं गुडिय घाट आएक आपको कराते हैं गुडिय घाट किसे और दिखाते हैं कि आप यहांपर कैसे पहुंच सकते हुए अबढ़न घ्र Yeah हमने अपनी गारी यहांपर पार्क कर दी है यह हमारी त्यारी से हमसफर कि में हआब चलते हैं अम और है अब यहां से चल रहे हैं अंदर की तरफ जैसे ही आप अदर आएंगे तो आपको पीछे मिलेगा यह गुंबद चुकि यह लखनव में बना हुआ है तो इसका जो आर्किटेक्चर है उसका थीम लखनव के जो पुराने आर्किटेक्चर है नवाबों के टाइम के आर्किटेक्चर है उनसे लिया गया है इसके खुबसूरती को बढ़ाने के लिए यह घाट है और यह है कुडिया घाट यहां पर शाम में बोटिंग भी कर सकते हैं आप आकर के बोटिंग वगेरा होती रहती है यहां पर और इसके ठीक पास में ही बना हुआ है यह नया पक्का पुल इसके जो आप पीछे देख रहे हैं इसके ठीक नीचे जो दिख रहा है चोटा साब को दिख रहा होगा यहां पर यह लखनों का बहुत पुराने पुलों में से एक और यह अभी नया बना हुआ है हुआ है कि आध्यशन कर सकते हैं तो यहां पर एक है घोमेश्वर महादेव मंदिर और उसे शनिदेव मंदिर तो यहां पर आपके दर्शन भी कर सकते हैं आईए अब आपको लिए चलते हैं आगे तो यह है पूरा यह घाट जो आप देख सकते हैं मेरे सामने यह पूरा घाट है तो अभी हम आपको ले चल रहा है कुडिया घाट में आगे अंदर की तरफ और आए दिखाते हैं कि अंदर इसमें क्या-क्या है सेहिए आप अंदर आएंगे थोड़ा से तो यहां पर की खूपसूरत सा पार्क बना हुआ है जिसमें मौर्णिंग में लोग मौर्णिंग वॉक करने आते हैं एक्सरसाइज करने आते हैं यहां की ताजी हवा लेने आते हैं क्योंकि यहां ग्रीनरी बहुत है और यहां का व्यूग तो यह कुछ ऐसा नजारा है यहां यहां क्या आप ग्रीन देख रहे हैं यहां हमारे आजल खुम्भी कहते हैं यहां का जहां पर आप फैमिली के साथ दोस्तों के साथ आसकते हैं घूमने के लिए मॉर्निंग वॉक या इवनिंग में भी आप आ सकते हैं आप आई आई आपको ले चलते हैं उपर की तरफ तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यह पुराने लखनौ के हुसाइनाबाद के अपोजिट साइट बना हुआ है हाँ से यह क्लॉक टावर कितने करीब में दिख रहा है बिल्कुल सामने आपको थोड़ा सा उपर जाके दिखाता हूँ तो यह रास्ता है जहां से लोग आते हैं पुराना लखनौ यानि के इमाम बाड़ा के पास से होते हुए यह सामने बना हुआ है क्लॉक टावर नहीं पर बना हुआ है यह कुरिया घाट तो यह मूर्ति है गोमती माता की एक प्रतीक गोमती मैया का जो की कच्छुए पर सवार है के सर पर मुकुट है जो आप देख रहे हैं ठीक पीछे यही है गोमती नदी जिसके किनारे बना हु कि तो आप यहां पर विजिट कर सकते हैं कि उडिया घाट के अंदर ही छोटा सा छेत्र है जहां पर बहुत ही पुराना अर्किटिक्टर बना हुआ है वो भी आपको दिखा देते हैं इसमें लखोडियों का इस्तेमाल किया गया है तो वैया जी अभी हम आ गये हैं कुडिया घाट से बाहर यह था कुडिया घाट का एक छोटा सा व्लॉग उमीद है आपको यह व्लॉग पसंद आया होगा यह जगह पसंद आई होगी अगर आपको यह व्लॉग और यह जगह पसंद आई है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक क करें शेयर करें और हाँ बेल आइकान को ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरे व्लॉग के नए ने नोटिफिकेशन मिलते रहें मिलते हैं आपको नेक्ट व्लॉग में तब तक के लिए हर हर महादेव